आज की क्लास में जिन शब्दों के बारे में बात करूंगी ना, वो दिखने में बहुत स्वीट और सिंपल से हैं, लेकिन इतने कंफ्यूजन होते हैं लोगों को इस, इनका इस्तेमाल को लेकर के कि पूरी की पूरी कॉन्वर्सेशन आती है पर इनका इस्तेमाल नहीं, कंफ्यूजन है, इनका इस्तेमाल समझ नहीं है, कंफ्यूजन है इस इस्तेमाल में, तो फिर अंग्रेजी बोल नहीं पाते। आज की क्लास के बाद आपको ये कंफ्यूजन नहीं होगी। जो भी मैं आज की क्लास में पढ़ाऊंगी, जिन भी शब्दों को पढ़ाऊंगी, उनको आपको मुझे कमेंट करके बताना है कि मैम ये शब्द इसके लिए इस्तेमाल होता है और यही है आपका आज का होमवर्क। क्लास को शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा अगर आप नए हैं और रोज ऐसी क्लासेस को अटेंड करना चाहते हैं जो आपके प्रैक्टिस और भी कराएं और कंफ्यूजन को भी दूर कराएं, कॉन्सेप्ट्स भी लर्न करवाएं। सबसे पहला शब्द है हिम, एच आई एम। ध्यान से सुनना, ध्यान से पढ़ना बहुत जरूरी है। और यहाँ पर ये जो फोटो बना रखी है इसके जरिए से याद रखने की कोशिश करना, ठीक है। यही, यही पर्पस है ये फोटो बनाने का यहाँ पर। क्लियर? हिम एक ऐसा शब्द है जिसके इसको ना फिंगर्स पे काउंट करके अपन याद रखेंगे। Him, H I F, H I M, him. Him एक ऐसा शब्द है जो लड़कों के लिए इस्तेमाल होता है, पुल्लिंग के लिए इस्तेमाल होता है, मेल के लिए इस्तेमाल होता है, आदमी के लिए, पुरुष के लिए इस्तेमाल होता है। मैंने लगभग सारी, आ, सारे वर्ड्स को मैंने यूज कर लिया यहाँ पे, जिससे आप ये समझ पाओ कि ये आदमी के लिए यूज होता है, पुरुष के लिए यूज होता है, ठीक है। तो जब भी आप अपने वाक्य में पुरुष के बारे में बात कर रहे हो, उसके किसी सामान, किसी चीज, उसकी बिलोंगिंग, उसके लिए, उसको, है ना, ऐसी बात कर रहे हो, तो आप अपने वाक्य में हिम शब्द का प्रयोग करेंगे, राइट। हिम का मतलब होता है उसे या उसको, है ना, उसे या उसको, जो उसको संबोधित करने के लिए इस्तेमाल हो रहा है, राइट। जैसे उसे बुलाओ, कॉल हिम, ठीक। तो आपने जिसको ये कहा, उसने, आपने जब कहा कि कॉल हिम, तो वो मान लो आप, आप कहीं पर हो जहां पर आपके परिचित कोई है, एक का नाम रोहन है, एक का नाम रोहिणी है, ठीक है, और एक और बंदा है जिसका नाम मान लो सुमित है, ठीक है। अब आपने सुमित को कहा कि कॉल हिम, अब सुमित रोहिणी को नहीं लाएगा। अगर उसने ये क्लास करी होगी, सुमित ने Sanreeti English Academy की मेरी ये वाली क्लास कर रखी होगी, तो वो रोहिणी को नहीं बुला के लाएगा, वो रोहन को बुला के लाएगा। क्यों? क्योंकि आपने कहा कॉल हिम, ठीक है। चॉइस उसके पास कौन कौन सा था, या तो रोहिणी को बुलाता या तो रोहन को बुलाता। हमने उसके कंफ्यूजन को कैसे क्लियर किया, हमने कहा कि हिम को बुलाओ भैया, कॉल हिम, तो वो रोहन को ही बुला के लाएगा अगर उसको पता होगा कि हिम का इस्तेमाल पुरुष के लिए होता है।
अब इसका एग्ज़ाम्पल से समझो। उसने उसे कसकर गले लगाया। She hugged him tightly. उन्होंने उसे बधाई दी। They congratulated him. मैंने उसे अपना छाता उधार दिया। I lent him my umbrella. I lent him my umbrella. हमें उस पर भरोसा है। We trust him. उन्होंने उसे पार्टी में आमंत्रित किया। They invited him to the party. मैंने उसे कल दुकान पर देखा था। I saw him at the store yesterday. हमने उसके परिमाण, परिणाम के लिए उसकी प्रशंसा की। We admired him for his result. वे अक्सर सलाह के लिए उस पर भरोसा करते हैं। They often rely on him for advice. इन सारे के सारे वाक्यों में हमने Him का इस्तेमाल किया है और ये Him जो है वो पुरुष के लिए इस्तेमाल होता है। तो इन सारे वाक्यों में हम जिसकी बात कर रहे हैं वो एक पुरुष है। अगला बात करेंगे his का, ठीक है। एक Him है, एक his है। दोनों में सिर्फ लास्ट वाले अक्षर का डिफरेंस है। एक में है एम है, एक में एस है, लेकिन इस्तेमाल का बहुत डिफरेंस है। देखो सिमिलैरिटी बेसिस पे अगर देखें तो Him का और his का दोनों का इस्तेमाल पुरुष के लिए होता है, लड़के के लिए होता है, आदमी के लिए होता है, पुल्लिंग के लिए होता है, मेल के लिए होता है। आपको जो याद रहे, ठीक है, बातें सारी सेम ही हैं, लेकिन ये किसी के चीजों की बात करता है, जैसे उसका, उसकी, उसके, ऐसे ये इस्तेमाल होता है। जैसे ये उसका घर है, दिस इज his house, ठीक है, his house, his यहां पर इस्तेमाल हुआ मतलब जिस घर की आप बात कर रहे हो वो किसी पुरुष का है। उसकी बाइक बाहर खड़ी है, his bike is parked outside. तो देख रहे हो उसकी बाइक, his bike. उसकी चाब, वह उसकी चाबियां घर पर भूल गया, he forgot his keys at home. उसकी टोपी हवा में उड़ गई, his hat flew off in the wind. उसका फोन जोर से बजा, his phone rang loudly. मैं उसके घर नहीं जाऊंगा, I will no, I will not go to his house. उसका बैग बहुत भारी था, his bag was very heavy. मैं उसके घर के बाहर हूं, I am outside his house. सारे वाक्यों में his के बाद किसी सामान की बात हो रही है, या तो घर की, या तो टोपी की, या तो बाइक की, या तो चाबी की, है ना। तो और उसके आगे जैसे ही his का इस्तेमाल हुआ तो ये क्लियर है कि किसी पुरुष के बारे में बात हो रही है, ठीक है। आ रही है बात समझ में? कुछ घुस रहा है दिमाग में, है ना? चलो बात करेंगे अब इस लड़की की, या कह ले महिला की, या कह ले फीमेल की, या कह ले स्त्रीलिंग की, जो आपको याद रहे।
तो यहाँ पर जब आपको इस्तेमाल करना होता है किसी लड़की, किसी महिला, किसी स्त्रीलिंग, किसी फीमेल के लिए, उसे या उसको, तो आप हर वर्ड का यूज करते हैं, एच ई आर हर, ठीक है। उसे बुलाओ, कॉल हर। मैंने उसे एक उपहार दिया, I gave her a present. मैंने उसको कल फोन किया था, I called her yesterday. उन्होंने उसे नौकरी की पेशकश की, they offered him a job, they offered her a job. मैंने उसे कसकर गले लगा लिया, I hugged her tightly. उन्होंने उसको जीत की बधाई दी, they congratulated her on the win. मैंने उसे पार्क में देखा, I saw her at the park. उन्होंने उसे ट्रॉफी सौंपी, they handed her the trophy. मैंने उसे सड़क के उस पार छोड़ दिया, I dropped her from across the street. Right, हर वाक्य में हर का इस्तेमाल हुआ है और ये हर महिला के लिए इस्तेमाल होता है, स्त्रीलिंग के लिए इस्तेमाल होता है, फीमेल के लिए इस्तेमाल होता है। हर की सबसे बढ़िया बात क्या है कि चाहे उसे हो या उसको हो, या फिर आप उसके सामान की बात करें, उसका, उसकी, उसके, एक ही शब्द है, दैट इज हर। क्या शब्द है? हर। तो कंफ्यूजन जो है वो यहाँ पर नहीं होने वाली है आपको, है ना। हिम हिज में बहुत कंफ्यूजन होती है, आज की क्लास के बाद नहीं होगी, that is for sure, but her में कंफ्यूजन थोड़ी सी कम होती है। और हर में कंफ्यूजन क्यों होती है? क्योंकि हमें हिम और हिज में कंफ्यूजन रहता है, है ना। हमें ये लगता है कि वहाँ पर दो अलग-अलग शब्द हैं तो इसमें भी दो अलग-अलग शब्द होंगे। जवाब है नहीं, यहाँ पर एक ही शब्द है। ये उसकी कार है, दिस इज हर कार। उन्होंने उसके प्रदर्शन की सराहना की, दे प्रेज्ड हर परफॉर्मेंस। शिक्षक ने उसकी बुद्धिमत्ता की प्रशंसा की, the teacher admired her intelligence. उसकी हँसी से कमरा गूंज उठा, her laugh filled the room. उसका चेहरा चमक रहा था, her face was glowing. Party में उसकी ड्रेस, ड्रेस खूब चमकी, her dress sparkled at the party. मुझे उसकी आवाज ने शांत कर दिया, हर वॉइस सूथड मी। मैंने उसका पसंदीदा खाना बनाया, I cooked her favourite meal. उसकी आँखें खुशी से चमक उठी, her eyes twinkled with joy. तो मैंने कोशिश करी है ताकि आपको ये चीज याद रहे कि हाँ फीमेल, अ, के बारे में बात करता है हर वर्ड, इसलिए मैंने फोटो भी बना रखी है और चॉइस ऑफ जो सेंटेंसेस है वो भी मैंने कोशिश करा है वैसा ही रहे, है ना। अब बात करते हैं ही शब्द की, जिसका मतलब होता है वह या उसे, और इसकी खास बात क्या है कि ये पुरुष के लिए इस्तेमाल होता है। वह जा रहा है, ही इज गोइंग। और यही बात अगर आपको लड़की के लिए करनी हो तो हिंदी में तो अपन कह देते हैं वह जा रही है, तो हिंदी में क्लियर है, जा रहा है, जा रही है, जा रहा है तो लड़का है, रही है तो लड़की है। अंग्रेजी में इसी बात को, इसी कंफ्यूजन को क्लियर करने के लिए हमारे पास शब्द है जहाँ पर एक ही है और दूसरा शी है।
ठीक है? वह उसे, दोनों तरीके से इस्तेमाल हो जाता है। वह जा रही है she is going ठीक है? वह जा रही है she is going clear हो गई बात? कोई कंफ्यूजन कोई डाउट नहीं है ना? तो चलिए, ये थी आज की क्लास अब है आपके होमवर्क की बारी, जहाँ पर आपको मैंने आज की क्लास में जो भी शब्द आपको कराए, मैंने कराया आपको him his her her he और शी ये शब्दों का इस्तेमाल करके आप इन वाक्यों की ट्रांसलेशन करोगे। और मुझे ये बताओगे कि इन चारों शब्दों का मेजरली चार वर्ड्स हमने करे him his her her इनका इस्तेमाल किसके लिए होता है? और मतलब मेल के लिए होता है फीमेल के लिए होता है। हिम का इस्तेमाल his का इस्तेमाल हर का इस्तेमाल ही का इस्तेमाल शी का इस्तेमाल। किन के लिए होता है? कमेंट करके बताना। और ये वाला ट्रांसलेशन करना। उसका पसंदीदा रंग नीला है। इसको लड़के के लिए भी करना, लड़की के लिए भी करना। रिया ने उसे किताब थमा दी। लड़के के लिए भी करना, लड़की के लिए भी करना। उसकी स्कूटी बाहर खड़ी है। दोनों। अब स्कूटी किसी की भी हो सकती है ना भाई? लड़का भी स्कूटी चलाता है, लड़की भी स्कूटी चलाती है। कोई बड़ी बात थोड़ी है तो दोनों के लिए ट्रांसलेशन करेंगे। उसे लड़की को पार्टी में बुला लो, है ना? तो यहाँ पर मैंने मेंशन कर दिया है कि यहाँ पर लड़की का यूज़ करके करना है और लड़के का भी कर ही लेना, है ना? तो होमवर्क जितना करोगे उतना बढ़िया रहेगा आप ही के लिए, ठीक है? तो चलिए होमवर्क फटाफट से जमा करो। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करो। बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा सब्सक्राइब करने के बाद, ताकि समय पर आपको क्लासेस मिलती रहें। इसके अलावा कोई कोर्स अगर आपने करनी हो spoken English English writing English grammar English reading या ई बुक्स लेने हो तो हमारी ऐप Sanreeti English Academy को डाउनलोड और इंस्टॉल कर लीजिएगा गूगल प्ले स्टोर से। कोई दिक्कत हो तो इस नंबर पर व्हाट्सएप मैसेज करके संपर्क कर लीजिएगा। ई बुक्स आप इस वेबसाइट से भी ले सकते हैं। पीडीएफ किताबें हैं तो इनको डाउनलोड ही आपको करना पड़ेगा। तो मेक श्योर कि ये वाला काम आप खुद ही करें, डाउनलोड कर लिया करें, ठीक है। व्हाट्सएप का ग्रुप, टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लीजिए। रोज की क्लासेस आपको वहां पर सुबह सुबह मिल जाती हैं, तो आपके मोबाइल पे ही क्लासेस रहती हैं, तो आप आराम से उनको जब भी मन हो समय निकाल करके देख सकते हो। तो इसीलिए ग्रुप ज्वाइन करना जरूरी है। देखो ये फ्री वाली सर्विस है, इससे ना किसी को किसी को पैसे नहीं मिल रहे हैं, है ना, और आपका बेनिफिट हो रहा है वो अलग। तो ये ज्वाइन करके रख लोगे तो ऐसा काटेगा तो है नहीं तुमको ग्रुप मोबाइल पे, है ना। तो आपको क्लास अलग मिल जाएगी सुबह सुबह कि भैया उठे सुबह सुबह मिल गई क्लास, पढ़ रहे हैं अपना बैठ करके, पढ़ लिया आधा घंटा और फिर चले गए अपना नित्य जो हमारा काम है वो करने के लिए, ठीक है। तो ग्रुप ज्वाइन करके इसीलिए रख लेना, बढ़िया रहेगा, ठीक है। और मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में, यानी कि कल। Till then thank you so much for watching, stay tuned to Sanreeti English Academy.